Hello friends, welcome back to Gupta kitchen express. Friends, मैं आपके साथ एक कंप्लीट मील की आज रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो कि आप लंच या डिनर में बना सकते हैं। चाहे तो आप किसी पार्टी में भी इसको बना सकते हैं, जो बहुत सारे वेजिटेबल के साथ मिलकर बना हुआ है। साथ में हमने brown rice को एक नया ट्विस्ट देकर एक कंप्लीट मील तैयार किया है। चलिए पहले Red Sauce बनाने के लिए छः सात टमाटर को बॉईल करके उसका छिलका उतार कर उसको मिक्सर में पीस कर एक प्यूरी जैसा बना के रेडी रखते हैं। फिर एक पैन को गैस स्टोव पे चढ़ा देंगे, उसमें थोड़ा तेल डालकर हम आठ से दस garlic cloves अच्छी तरह से भूनेंगे। उसके बाद भूनते भूनते उसमें हम प्याज के तीन चार प्याज लेकर उसको छोटे छोटा बारीक काट के उसके अंदर उसके साथ में ही भूनेंगे। जब प्याज थोड़ा भूनने लगे तब इसके अंदर हमें लाल मिर्च पाउडर और धनिया पाउडर डाल के भी साथ में ही थोड़ी देर के लिए भूनेंगे। चलिए अब प्याज को सभी मसालों के साथ अच्छी तरह से भून लेते हैं। ये सब भूनने में हमें कम से कम तीन से चार मिनट लगेंगे और भूनते भूनते सब प्याज और सारे मसाले, लहसुन सब कुछ अच्छे से भून जाए तब इसके अंदर जो हमने Tomato puree तैयार की होगी पीस के पहले से हमने जो रख ली है या आपके पास रेडीमेड है तो हम उसके अंदर मिक्स कर देंगे। मिक्स करके फिर उसको फिर से चलाएंगे अच्छी तरह से और थोड़ी देर उसको पकने देंगे सभी मसालों के साथ। फिर इसमें थोड़ा सा ऊपर से भी मसाला डालेंगे। सबसे पहले उसके अंदर हम थोड़ा नमक डालेंगे। नमक डालने के बाद उसको थोड़ा सा और उबलने देंगे। उबलते उबलते थोड़ा वो मिक्स हो जाता है, तब उसके अंदर हम काले मिर्च पाउडर और oregano पाउडर भी डालेंगे। ये सब प्रोसेस करने में हमें चार से पाँच मिनट लगेंगे। बस हमें ये देखते रहना है कि वो कंटिन्यूसली अच्छी तरह से उबले और धीरे-धीरे करके हम सब मसाले उसमें मिक्स करें और उसको चलाते रहें। जब वो थोड़ा पक जाता है तब इसके अंदर चिली Tomato सॉस दो तीन चम्मच ऐड करेंगे। वो जो इसके टमाटर का जो स्वाद है या सॉस है उसको एनहेंस करता है। ये देखिए इसके अंदर मैंने oregano भी डाल दिया है और उसके बाद उसको अच्छी तरह से उबाल रही हूँ। उसमें थोड़ा चिली फ्लेक्स भी मैंने डाल दिया है और अब आप देख रहे हैं कि पानी और सूख रहा है और धीरे-धीरे ये जो सॉस है Tomato का या प्यूरी वो अच्छी तरह से पक रही है। एक से दो मिनट इसको हम ढक के भी पका लेंगे। उसके बाद ये Tomato सॉस या Red Sauce बिल्कुल रेडी है। रेसिपी में आगे जाने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को हिट हिट। चलिए नेक्स्ट प्रोसेस में सारे वेजिटेबल्स को रेडी करके सॉस में डालने की तैयारी कर लेते हैं। उसके लिए एक कढ़ाई में तेल डाल के हमने लहसुन सात से आठ कलियाँ छोटा छोटा काट के डाल दिया है, उसको पका लिया है। उसके बाद उसमें लाल मिर्च पाउडर भी डाल दिया है। लाल मिर्च पाउडर जब उसके अंदर थोड़ा सा पक जाता है तो कटे हुए मोटे मोटे गाजर के टुकड़े डाल देती हूँ। गाजर आप ऑरेंज या रेड जो भी अवेलेबल हो ले सकते हैं। उसके बाद मैंने इसमें mushroom के टुकड़े, कैप्सिकम के टुकड़े और Brocoli के भी पीसेस करके डाल दिए हैं। फ्रेंड्स, इसमें आपके पास इस समय जो भी सब्ज़ी अवेलेबल हो ये टाइम पर आप उसको डाल सकते हैं, चाहे मटर हो चाहे फ्रेंच बीन्स हो, कोई भी अवेलेबल सब्ज़ी आप इस समय इसके अंदर डाल के थोड़ा सॉर्ट आउट कर सकते हैं। सॉर्टिंग करने से सब्जियां कुक भी हो जाती हैं और थोड़ा सा शैलो फ्राई भी हो जाती हैं, खाने में भी टेस्टी लगती है। आप चाहे तो थोड़ी देर ढक के इसको पका लीजिए, उसमें थोड़ा सा नमक डाल दीजिए। उसके बाद ये जो सारी सब्जियां हैं उसके अंदर हम जो हमने Tomato सॉस या Red Sauce रेडी रखा था इसमें मिक्स कर देंगे। फिर Red Sauce के अंदर ये सारी सब्जियों को पका लेंगे। Red Sauce को पकने में एक से दो मिनट का समय लगेगा। जब सारी सब्जियां इस Red Sauce में अच्छी तरह से मिक्स हो जाती हैं तब हमारा ये वेजीज़ विद Red Sauce बिल्कुल रेडी है। इसको हम अब निकाल लेते हैं और इस रेसिपी के थर्ड प्रोसेस में बढ़ेंगे जो इस मील को कंप्लीट मील बनाएगा। मीन्स अब हम Rice या चावलों को कुक करेंगे। हमने चावल को बॉईल करके या पका के पहले से ही रेडी कर दिया है। आप इसमें White Rice या brown rice, कोई भी तरह का Rice जो आप खाते हैं आप ले सकते हैं। अब एक कढ़ाई में मैंने butter को लेके अच्छे से पका के उसके अंदर लहसुन सात आठ अच्छी तरह से छोटा छोटा करके डाल दिया है। फिर उसके अंदर हरी मिर्च डाल दी है और अच्छी तरह से लहसुन और हरी मिर्च को पका रही हूँ उसके अंदर। जब ये पक जाए तो उसके अंदर मैं हरा धनिया का पत्ता अच्छी तरह से डाल दूँगी। फिर इसको भी मैं थर्टी सेकेंड्स ऐसा चला दूँगी। फिर उसके अंदर मुझे लाल मिर्च पाउडर डालूँगी। लाल मिर्च पाउडर या चिली फ्लेक्स, कोई भी चीज़ आप जो आपको पसंद है या सुविधा है या अवेलेबल है, हम उसको उसके अंदर डाल सकते हैं। उसके बाद उसके अंदर थोड़ा black pepper powder मतलब काले मिर्च पाउडर भी डाल देंगे। फिर उसको पंद्रह सेकेंड जैसा चला के फिर हमारे जो बॉयल्ड Rice ऑलरेडी रेडी हैं वो हम इसके अंदर डाल देंगे। मैंने Brown rice को पहले से ही बॉईल करके रेडी रखा था। सारे brown rice अब मैं इसमें डाल दूँगी और उसके बाद इसको अच्छी तरह से सबके साथ, butter के साथ, मसालों के साथ मिक्स कर दूँगी। यहाँ पे हम इसमें थोड़ा नमक भी डालेंगे। नमक डालने के बाद फिर से अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर दूँगी। मिक्स करने के लिए इसमें एक से दो मिनट का समय लगेगा। एक से दो मिनट लगा के अच्छी तरह से इसको इसमें मिक्स करके हम ये चावल खाने के लिए Red Sauce with veggies के साथ रेडी कर लेते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। आप इसे चाहें तो अलग से कुबरा बना के भी खा सकते हैं या किसी और सब्ज़ी के साथ आप मिक्स एंड मैच कर सकते हैं। चलिए अब हमारा ये कंप्लीट मील हमारा बिल्कुल रेडी है खाने के लिए। इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। फ्रेंड्स, ये खाने में बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी है। इसको आप ज़रूर से ज़रूर ट्राई करिए और कमेंट सेक्शन में कमेंट लिख के बताइए कि आपको कैसी लगी। Thank you.